दोस्तों, क्या आप भी जो है सैमसंग के नोटिफिकेशन पैनल से बोर हो चुके हैं? तो आप थोड़ा सा चेंजिंग चाहते हैं या फिर आप थोड़ा सा कस्टमाइजेशन चाहते हैं ताकि आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है वो चेंज हो जाए। जैसे कि आपका ये नोटिफिकेशन पैनल है तो क्या होता है कि आप यूज़ करते करते थोड़ा सा बोरिंग फील होने शुरू हो जाता है कि नहीं भाई, मेरा नोटिफिकेशन पैनल थोड़ा सा यहाँ पे पुराना सा है, वही अपडेट कितनी अपडेट्स आ चुकी हैं 1.5.0 अपडेट आ चुका है, लेकिन इतना कुछ आपको नया यहाँ पे देखने को नहीं मिलता आपके नोटिफिकेशन पैनल पे। तो आज मैं कुछ कस्टमाइजेशन यहाँ पे करूँगा, सिंपल सी सादी सी, कोई भी आपको यहाँ पे फ़ोन को जो है रूट करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सी सेटिंग्स हैं जो कि आपने करनी है और कस्टमाइजेशन करनी है। उसके बाद आपका जो सैमसंग का नोटिफिकेशन पैनल है वो बिल्कुल ही चेंज हो जाएगा। तो कैसे करना है कैसे नहीं, सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्या करना होगा, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे करके रखा हुआ है। जैसे मैं नोटिफिकेशन पैनल नीचे करूँगा तो क्या बात है, कितना प्यारा लग रहा है, जैसे कितना ज़्यादा प्यारा है। नीचे करूँगा तो और ज़्यादा खुल जाएगा, स्लाइड करूँगा इस तरह इस तरह, ठीक है। तो नोटिफिकेशन पैनल मेरा यहाँ पे चेंज हो चुका है। जैसे कि आप यहाँ पे देखिए, मैं नीचे करूँगा, ठीक है, तो आप जो है और नीचे करेंगे यहाँ पे इस तरह स्लाइड करेंगे, सभी और screen time out, YouTube, WhatsApp, सब कुछ ही आपको यहाँ पे मिल जाएगा। डायरेक्ट सिंपली आपने क्लिक करना है, आपका यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो जाएगा, ठीक है। और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पे तो आपका वॉलपेपर वाला ऑप्शन आता है, तो ऐसे क्लिक करेंगे तो अब वॉलपेपर वाले ऑप्शन में यहाँ पे चले जाएंगे, आपको यहाँ पे वॉलपेपर्स मिल जाएंगे, बढ़िया बढ़िया, ठीक है। तो क्या करना है, इसके लिए आपको पड़ेगी एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत, जो कि आपने इंस्टॉल करनी है। उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे। तो इंस्टॉल कर, इंस्टॉल कैसे करनी है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले आप सेटिंग्स कैसे करनी है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सो दोस्तों, मैंने एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन कर ली है। फिर मैंने कंट्रोल सेंटर को यहाँ पे मैं परमिशन देनी है, परमिशन देनी है जैसे मैं दे रहा हूँ वैसे वैसे आपने परमिशन देनी है जैसे मैं कर रहा हूँ, ठीक है। ये एक्चुअली वन प्लस का कंट्रोल सेंटर है, तो सिंपली आपने यहाँ पे परमिशन यहाँ पे दे देनी है, ठीक है, जैसे मैं दे रहा हूँ। फिर सेकंड वाले को देनी है आपने, फिर यहाँ पे आपने वन प्लस कंट्रोल सेंटर को यहाँ पे परमिट करना है, फिर थर्ड वाले ऑप्शन में जाना है, इनेबल नोटिफिकेशन, फिर कंट्रोल सेंटर को आपने यहाँ पे परमिट कर देना है। फिर उसके बाद स्टेटस अलाउ, ठीक है, फिर यहाँ पे इनेबल ब्लूटूथ परमिशन, ओके, फिर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपका ये काम यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। फिर बैक आना है आपने, बैक आने के बाद आप जब नोटिफिकेशन पैनल नीचे करेंगे तो आपको इस तरह का नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलेगा, बिल्कुल ही अलग तरीके का। और यहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, extra RAM, live translate, N F C, Gmail, Facebook, TikTok, जो भी चीज़ यहाँ पे ओपन करना चाहते हैं, व्हाट्सएप, यूट्यूब, जो भी है, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको कमेंट बॉक्स पे आपको मिल जाएगा। कमेंट बॉक्स में मैंने पिन करके रखा हुआ है, जाइए वहाँ से और डाउनलोड कर लीजिए, काफ़ी मज़ेदार है। तो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।